Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का आज के हमारे लेक्चर जो कि बेस्ड है अभी हाल ही में जो पार्लियामेंट ने बिल पास किया है जिसका नाम है इनलैंड वेसल्स एक्ट या Inland Vessels Bill of 2021। सबसे पहले तो ये बिल चर्चा का विषय क्यों है, why is it in news? जो Inland Vessels Bill है 2021 वो रिप्लेस करता है कितने पुराने बिल को, 100 से भी ज्यादा साल पुराने बिल को। ये रिप्लेस करता है, बदलता है इनलैंड वेसल्स एक्ट 1917 जो अंग्रेजों ने बनाया था उस वक्त 104 साल पहले, उस बिल को ये बिल चेंज करता है, रिप्लेस करता है। क्या खास बात है इस बिल की कि इसके बारे में चर्चा करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यह पहली बार 104 साल में कोशिश की जा रही है कि इस बिल के माध्यम से, इस बिल के थ्रू जो फ्रेगमेंटेड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है हमारे देश में, कि कुछ जब बात आ जाए इनलैंड वाटरवेज को मैनेज करने की, बात आ जाए उन पे जो वेसल्स चल रहे हैं, चाहे वो बोट्स हों चाहे वो शिप्स हों, इन वेसल्स को रेगुलेट करने की अथॉरिटीज अभी अलग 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 लेवल्स पे है। ज्यादातर जो अथॉरिटी है वो बेसिकली स्टेट्स के पास है, कुछ जो अथॉरिटी है वो सेंटर के पास है। कैसे format, certification, refurbishment etcetera etcetera करना है, इसके बारे में भी कहीं ना कहीं इस 1917 के पुराने बिल में वो लेवल ऑफ क्लैरिटी नहीं है। तो पार्लियामेंट ने ये जो बिल पास किया है, इसका जो मेन एम है वो ये है कि जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जिनके थ्रू हमारे जो इनलैंड वाटरवेज हैं और उन पे जो नेविगेट करते हैं वेसल्स या नेविगेशन है इनलैंड वाटरवेज का, उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को एक सिंगल रेगुलेटरी यूनिफॉर्म फ्रेमवर्क में लाया जा सके। इस बिल के थ्रू गवर्नमेंट की कोशिश है कि जो इंडिया के इनलैंड वाटरवेज हैं उनको एक वायबल, चीप और थ्राइविंग मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट की तरह डेवलप किया जाए, पर्टिकुलरली कार्गो ट्रांसपोर्ट के लिए। और अगर आप देखेंगे तो आप हमारे पुराने हिस्ट्री, अगर आप हमारे एंशिएंट हिस्ट्री के लेक्चर्स को देखेंगे तो आप देखेंगे कि पुराने समय से, एंशिएंट टाइम से वाटरवेज ने हर कंट्री की इकोनॉमी में, पॉलिटिक्स में, सोसाइटी में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। सिमिलरली अगर आप डेवलप्ड कंट्रीज की तरफ चले जाएं, चाहे वो यूरोप हो, चाहे यूएस हो, इवन चाइना, उन्होंने extensive network of waterways develop किया है, जिसकी वजह से किसी भी चीज की जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, लॉजिस्टिक्स कॉस्ट है, फ्लाइट कॉस्ट है, कार्गो की कॉस्ट है, वो हमारे देश के मुकाबले, जहां पे अगर मान लीजिए आपको एक बड़ा कंटेनर ले, जा, ले जाना है तो इंडिया में वो ज्यादातर या तो ट्रेन से शिप होगा या फिर वो बड़े ट्रक्स में जाएगा, या फिर हो सकता है अगर छोटा बेसिकली पार्सल हो तो वो एयर फ्लीट के थ्रू जा सकता है। और ये तीनों ही existing mode of transportation waterways के मुकाबले बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव पड़ते हैं। तो क्योंकि हमारा लॉजिस्टिक्स महँगा पड़ता है बाकी कंट्रीज के मुकाबले, हमारी कॉस्ट जो प्रोडक्ट्स की होती है इंडिया में जो बनते हैं उनकी अपने आप बढ़ जाती है। इसकी वजह से हो सकता है कि हम उन कंट्रीज के साथ कॉम्पीट कर पाने में अपने आप को बड़ा डिफिकल्टी में महसूस करते होंगे जहाँ पे बेटर Inland Waterways डेवलप हो चुके हैं, ताकि ज्यादातर उनका बल्क अप टू 50% 60% वाटरवेज के थ्रू वहाँ पे ट्रांसपोर्ट होता है और जिसकी वजह से उनकी ओवरऑल कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन काफी कम है। जब ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम होगी तो जाहिर सी बात है कि रॉ मटेरियल्स की कॉस्ट कम होगी, फाइनल प्रोडक्ट्स की कॉस्ट कम होगी और इंटरनेशनल मार्केट में वो प्रोडक्ट्स बाकी कंट्रीज के मुकाबले इंडिया के मुकाबले ज्यादा बेहतर कॉम्पीट कर पाएँगे। तो इस बिल के थ्रू सेफ्टी हो, सिक्योरिटी हो, रजिस्ट्रेशन ऑफ इनलैंड वेसल्स का, इस सभी को रेगुलेट करने की कोशिश की जा रही है। जो 2021 का बिल है रिप्लेस करता है 1917 के बिल को। तो कुछ ना कुछ तो कमियाँ होंगी 1917 के बिल में कि गवर्नमेंट को लगा कि फाइनली हमें उस बिल को पूरी तरह बदल के अब एक नया बिल लाना होगा। 1917 का जो बिल था वो दो बार अमेंड किया गया, एक बार 1977 में और दूसरी बार 2007 में। और 1917 का बेसिकली जो बिल था उसमें जो भी मैकेनिकली प्रोपेल्ड वेसल्स थे उनका जो ज्यूरिसडिक्शन लाई करता था वो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास लाई करता था। उसके अलावा जो रिक्वायरमेंट ऑफ एंडोर्समेंट थी, किस तरह की वैलिडिटी ऑफ सर्टिफिकेट्स रहेगी, कौन से स्टैंडर्ड्स एंड रेगुलेशंस उनको बेसिकली फॉलो करने पड़ेंगे, उसमें एक तो क्लैरिटी कम थी और साथ ही साथ एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे वो चेंज हो जाते थे। तो अगर एक शिप को मान लीजिए यूपी के वाटरवेज पे ऑपरेट करना है, हो सकता है अलग टाइप के रूल्स को, सर्टिफिकेशंस को, रेगुलेशंस को बेसिकली फॉलो करना पड़े। वही वही शिप बेसिकली यूपी से एंटर कर जाता है मान लीजिए बिहार में, वेस्ट बंगाल में, असम में, तो वहाँ पे हो सकता है अलग रूल्स बेसिकली उस पर अप्लाई हो। तो कॉस्ट ऑफ रेगुलेशन, रेगुलेशंस को कंप्लायंट करने के लिए बेसिकली जो कॉस्ट पड़ जाती है किसी भी मैन्युफैक्चरर को, इंडस्ट्री को, गवर्नमेंट को, वो कहीं ज्यादा पड़ेगी कंपेयर टू अगर एक सिंगल बेसिकली रूल हो पूरे कंट्री के लिए। तो चाहे आप तमिलनाडु में ऑपरेट करें, आप राजस्थान में ऑपरेट करें, आप पंजाब में ऑपरेट करें, आप यूपी में ऑपरेट करें, आप मेघालय में ऑपरेट करें, आप मिजोरम में ऑपरेट करें, आप कर्नाटक में ऑपरेट करें, गुजरात में ऑपरेट करें, सभी जगह सिंगल रूल होगा। तो क्लैरिटी सबके माइंड में आ जाएगी कौन से रूल्स हमें फॉलो करने हैं, किस टाइप का सर्टिफिकेशन हमें चाहिए होगा, कौन सा अप्रूवल चाहिए होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। और जब क्लैरिटी आ जाएगी, यूनिफॉर्मिटी आ जाएगी, तो कंप्लाई करना आसान हो जाएगा। जब कंप्लाई करना आसान हो जाएगा तो जो कॉस्ट ऑफ रेगुलेशन कंप्लायंस है वो अपने आप कम हो जाएगी और ज्यादा इन्वेस्टर्स बेसिकली अट्रैक्ट होंगे हमारे वाटरवेज को यूज करने में, एक्सप्लॉइट करने में, उनका फायदा उठाने में। तो क्या-क्या ऐसी चीजें हैं जो इस बिल के माध्यम से गवर्नमेंट लाने की कोशिश कर रही है दोस्तों?
ये बिल बेसिकली पहली बात तो एक डेफिनेशन, क्लियर कट डेफिनेशन देता है कि मैकेनिकली प्रोपेल्ड वेसल्स जैसे कि शिप्स हैं, बोट्स हैं, सेलिंग वेसल्स हैं, कंटेनर वेसल्स हैं और फेरीज हैं, उनको कैसे कैसे क्लासिफाई किया जाएगा। तो पहली बात तो होगी क्लासिफिकेशन, डेफिनेशन इसमें क्लियर हो गया। दूसरी बात, यह बिल कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट फ्रेम करेगी रूल्स एंड रेगुलेशंस, चाहे वो क्लासिफिकेशन ऑफ वेसल से रिलेटेड हो, चाहे वो स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ डिजाइन से हो कि किस तरह की स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ डिजाइन बेसिकली आप कर सकते हैं, चाहे वो वेसल कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हो, चाहे वो क्रू के अकोमोडेशन से रिलेटेड हो कि क्रू का जो रहने खाने पीने की जो उसमें अरेंजमेंट होना चाहिए किसी भी मैकेनिकली प्रोपेल्ड वेसल में, वो किस टाइप का होगा। उसके अलावा कंस्ट्रक्शन और मॉडिफिकेशन, ये दोनों करने से पहले आपको जो डेजिग्नेटेड अथॉरिटी होगी उनसे अप्रूवल लेना होगा। उसके अलावा जो वेसल्स का रजिस्ट्रेशन है, वो वेसल्स का रजिस्ट्रेशन आप अपने स्टेट में करवा सकते हैं या यूनियन टेरिटरी में करवा सकते हैं। लेकिन जब आप मूव करना शुरू करेंगे, मान लीजिए आपने ट्रैवल करना शुरू किया दिल्ली से यमुना से होते हुए यूपी में, तो जो वेसल का मूवमेंट होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट के सेंट्रल डेटाबेस में ट्रैक होता रहेगा, ताकि हमेशा हमारी नजर रहे कि कौन सा वेसल किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे कहां पर है या कौन सा उसने कब रूल लिया। तो इससे पहले हम थोड़ा और डिटेल में जाएं, आप सोच रहे होंगे कि National Waterways आखिर है क्या, पहले ये तो समझाइए। तो 2016 में गवर्नमेंट ने एक सौ ग्यारह, 111 जो Inland Waterways हैं उनको National Waterways of India under the National Waterways Act 2016 के थ्रू डिक्लेयर किया। 111 Inland Waterways को National Waterways डिक्लेयर किया एक लॉ लाके, एक्ट लाके, जिसका नाम था National Waterways एक्ट 2016। इन 111 Inland Waterways में जो 2016 में डिक्लेयर किए गए, अभी तेरह, थर्टीन वाटरवेज बेसिकली पूरी तरह ऑपरेशनल हैं, जो shipping, navigation, cargo, passenger vessel सभी को बेसिकली फेरी कर रहे हैं। जो inland waterway authority of India है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंडर बेसिकली फॉल करती है, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि आपका काम है, you will be the single focal point, nodal point हमारे National Waterways को डेवलप करने के लिए, चाहे वो कमर्शियल नेविगेशन हो, उसके साथ हमको असिस्टेंस बेसिकली मिल रही है वर्ल्ड बैंक से। वर्ल्ड बैंक की तरफ से हमको फंडिंग मिल रही है, टेक्निकल असिस्टेंस मिल रही है कि इंडिया और इंडिया की जो Inland Waterways अथॉरिटी है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंडर आती है, वो किस तरीके से वर्ल्ड क्लास तरीके से हमारे Inland Waterways को डेवलप कर सके। गवर्नमेंट बेसिकली चाहती है कि जो Inland Waterways हैं वो जो हमारा फ्राइट मूवमेंट है, अभी जो ट्रेन से बड़े ट्रक से ज्यादातर हो रहा है, उसके ऑल्टरनेटिव बेसिकली उसको सप्लीमेंट करने के लिए, उसको मजबूत करने के लिए, उसके बराबर एक नया मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट की तरह बेसिकली डेवलप हो, जो इकोनॉमिक हो, सस्ता हो, उसके अलावा एनवायरमेंटली फ्रेंडली हो, क्योंकि इसमें ना ही तो आपको ट्रैफिक जाम्स का इश्यू, ना ही आपको लंबे रास्ते ले जाने का इश्यू, आप सीधा रिवर से जाएंगे बिना कंजेशन के, आपका फ्यूल बचेगा, लेस पोल्यूटिंग होगा। उसके अलावा बेसिकली स्पीड भी आपकी डिलीवरी कहीं ज्यादा रहेगी, वरना अगर आप दिल्ली से बेसिकली ट्रांसपोर्ट करना चाह रहे हैं बिहार तक, तो इतने सारे टोल्स बीच में आएंगे, इतने सारे सिटीज बीच में आएंगे, उनके ट्रैफिक बीच में आएंगे, आपको हॉल्ट करना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा, क्रू आप इतना साथ में नहीं ले जा सकते क्योंकि लिमिटेड केबिन स्पेस होता है, तो इस वजह से बहुत टाइम उसमें लग सकता है। वाटरवेज में इन ज्यादातर इश्यूज को सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा। तो जो 13 बेसिकली National Waterways हैं जो कि आप इस मैप के थ्रू देख सकते हैं, जिसमें जो वाटरवे नंबर 1 है वो है गंगा भागीरथी हुगली, जो बेसिकली हल्दिया इलाहाबाद तक बेसिकली हमें कनेक्ट करता है। उसके बाद नेशनल वाटरवे 2 है जो ब्रह्मपुत्रा रिवर पर है, नेशनल वाटरवे 3 है वो वेस्ट कोस्ट कैनाल है बेसिकली। उसके अलावा नेशनल वाटरवे नंबर 4 है वो रिवर कृष्णा पे है, नेशनल वाटरवे नंबर 10 है जो अंबा रिवर पे है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। तो यूपी के थ्रू एक large section of the inland waterways गुजरता है। इसी तरीके से आप देखेंगे रिवर ब्रह्मपुत्रा के थ्रू, इसी तरीके से river Narmada, river Tapi, river Godavari, etcetera etcetera etcetera. So पूरे इंडिया में, चाहे वो नॉर्थ इंडिया हो, नॉर्थ ईस्ट हो, चाहे साउथ इंडिया हो, सभी में वाटरवेज को यूटिलाइज करके एक इकोनॉमिक और environmentally friendly mode of transport develop करने का ह्यूज पोटेंशियल है। गवर्नमेंट ने बेसिकली एक स्टडी कंडक्ट करवाई कि आप प्रूव करिए कि वास्तव में एक सस्ता मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है अगर आप एक ट्रक के बजाय, एक ट्रेन के बजाय या कार्गो फ्लाइट के बजाय आप Inland Waterways यूज करें तो। तो राइट्स ने बेसिकली एक सजेशन दिया कि जो एक लीटर है फ्यूल का, वो बेसिकली अगर आप रोड से ले जाएं तो एक लीटर फ्यूल मूव करता है 24 टन किलोमीटर, और वहीं उसको बेसिकली अगर आप ट्रेन से ले जाएं तो वो एक लीटर फ्यूल करता है लगभग 4 गुना 95 टन किलोमीटर। अब सोचिए अगर उसी को आप इनलैंड वाटरवे से ले जाएं तो कितना होगा, 110, 120, 150। अगर आप उसी कार्गो को ले जाएं तो एक लीटर फ्यूल आपको ट्रांसपोर्ट करके दे सकता है 215 टन किलोमीटर। जस्ट इमेजिन, इसका मतलब रफली रफली जो हमारे रोड ट्रांसपोर्टेशन से जो पैसा लगता है उसका एक दस, वन टेंथ ही पैसा लगेगा अगर हम इनलैंड वाटरवे से ले जाएंगे, और रफली आधे से भी कम लगेगा ट्रेन के कंपैरिजन में। सिमिलरली अगर आप एक टन कार्गो को एक किलोमीटर तक ले जाना चाहें तो ट्रेन से लगभग 1.36 रुपीस लगता है, रेल से लगभग बेसिकली 1.36 रुपीज और हाईवे से लगभग 2.50 रुपीज, और वहीं इनलैंड वाटरवेज से सिर्फ 1.06 रुपीज। तो क्लियरली एक सस्ता ऑप्शन है, एक इकोलॉजिकली एनवायरमेंटली फ्रेंडली ऑप्शन है। और इंडिया के जो इंटरनल जो, अ, National Waterways है या Inland Waterways है वो भी हाईली अंडर यूटिलाइज्ड है। इंडिया की जो कैपेसिटी है, जो हमारे Inland Waterways है, अगर उनको हम सही से यूज करें तो 55 million tons of cargo every year तक वो ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं। लेकिन अभी जो हमारे वाटरवेज हैं ये सिर्फ रेस्ट्रिक्टेड है Ganga, Bhagirathi, Hooghly, Brahmaputra, Barak, some rivers in Goa, backwaters in Kerala, inland waters in Mumbai and delta regions of Godavari Krishna river. So बहुत स्मॉल पोर्शन को ही सोचिए, 111 हमने National Waterways डिक्लेयर किए 2016 और सिर्फ 13 अभी ऑपरेटेड हैं। जो Inland Waterways Authority of India है वो इंप्लीमेंट अभी कर रही है बहुत मेजर प्रोजेक्ट जिसका नाम है जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट, कि जितने भी वाटरवेज है उनका डेवलपमेंट कैसे किया जाए। उसके अलावा कैपेसिटी ऑगमेंटेशन किया जा रहा है हल्दिया वाराणसी, जो गंगा जी का स्ट्रेच है हल्दिया वाराणसी, उसके ऊपर जो नेशनल वाटरवे 1 हमने डिक्लेयर किया है वर्ल्ड बैंक की हेल्प से, उसको पूरी तरह डेवलप किया जा रहा है दोस्तों। इसके अलावा जो ऑपरेशंस हैं मैकेनाइज्ड वेसल्स के या कंट्री बोट्स हैं, इनके ऑपरेशंस को कैसे स्ट्रीमलाइन किया जाए, कैसे रेगुलेट किया जाए, ये सभी चीजें भी इस बिल के थ्रू National Waterways को डेवलप करने के लिए लाई जा रही हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अभी जो हमारे मेन मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हैं, चाहे वो हमारा हाईवेज हो या रेलवेज हो, ये बहुत ही ज्यादा ओवरबर्डन्ड है। मतलब उनकी कैरिंग कैपेसिटी इतनी नहीं है जितना उनके ऊपर लादा जा रहा है। उसको ये काफी हद तक रिलीव करेंगे जब हमारे Inland Waterways रोबस्ट तरीके से डेवलप होना शुरू हो जाएंगे। अब कुछ इसका ऑपोजिशन भी है, और ये क्योंकि स्टेट्स के पास जो अथॉरिटी थी अब वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अथॉरिटी आ जाएगी, तो कई स्टेट्स का इस चीज को लेकर ऑपोजिशन भी है कि आप फेडरल स्ट्रक्चर को बेसिकली वायलेट आप कर रहे हैं, आप पावर कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं सारी की सारी सेंटर के पास। लेकिन सच्चाई यह है कि इस लॉ में कुछ dos and don'ts basically prescribe किए गए हैं, और इसमें कहा गया है कि लॉ सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, लेकिन जो रजिस्ट्रेशन होगा वो बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट जो अपॉइंट करेंगे रजिस्ट्रार ऑफ Inland Vessels, उन्हीं के पास होगा। इसी तरीके से अगर आपने एक बार रजिस्ट्रेशन करवा लिया कहीं पे भी, क्योंकि लॉ सेम है, वो रजिस्ट्रेशन आपका पूरे कंट्री में वैलिड होगा, आपको हर अलग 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 स्टेट में रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत अब नहीं पड़ेगी। रजिस्ट्रेशन का फॉर्मेट क्या होगा, उसकी फॉर्मेलिटीज क्या होंगी, क्या रिक्वायरमेंट्स होंगी, ये कौन डिसाइड करेगा? ये डिसाइड करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट।
और एक और मुझे आप लॉ बताइए जिसमें इस तरह का अरेंजमेंट ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, तो वो है हमारा motor vehicles act. Central government basically बनाती है लॉ, लेकिन सच्चाई तो है कि आरटीओ पे जाके आप अपने व्हीकल्स का सर्टिफिकेशन, आप अपना लाइसेंस इश्यू करवाना, रिन्यू करवाना, एटसेट्रा एटसेट्रा, सब कुछ तो स्टेट करता है। लेकिन सेंट्रल लॉ बनाने की वजह से पूरे कंट्री में यूनिफॉर्मिटी आ गई है। लाइसेंस कैसे बनना चाहिए, क्या उसके स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, कौन-कौन से टेस्ट होने चाहिए, क्या फॉर्मेट होना चाहिए, वही कोशिश की जा रही है हमारे Inland Waterways में भी। इसके अलावा इसमें कंडीशंस दी गई हैं कि जो भी व्हीकल या जो भी इनलैंड वेसल इंडिया में रजिस्टर होगा, अगर कोई डिस्ट्रेस सिग्नल या एसओएस सिग्नल, मतलब कोई मुसीबत में पड़ जाता है Inland Waterways में या सी में, तो उसको इमीडिएटली रिस्पॉन्ड करना होगा। ऐसा नहीं कि आपके बगल की नाव को दिक्कत आ गई, आप बगल में से चुपचाप निकले जा रहे हैं। आपको रिस्पॉन्ड करना होगा। अगर आप रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो आपके ऊपर टेन थाउजेंड रुपीज तक का बेसिकली फाइन लगाया जा सकता है और आपके रजिस्ट्रेशन को भी इन्वोक किया जा सकता है। उसके अलावा अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो पास के पुलिस स्टेशन में आपको एफआईआर करवाना, रिपोर्ट करवाना बहुत ही जरूरी है। उसके अलावा सेंटर अब प्रिस्क्राइब करेगा कि अलग-अलग रोल्स उस बोट पे किसका क्या रोल होगा, उसके लिए किस टाइप की बोट पे कितने लोग किस रोल में होने चाहिए। साथ ही साथ जो आपका क्रू होगा उसका क्वालिफिकेशन किस टाइप का होना चाहिए, और जो इन रेगुलेशन से कंप्लाई नहीं करेगा उनको टेन थाउजेंड रुपीज फर्स्ट वायलेशन पे और up to twenty five thousand rupees on subsequent offences. उसके अलावा किस टाइप का पॉल्यूटेंट, किस टाइप का सीवेज आप डिस्चार्ज कर पाएंगे रिवर में, क्या आप खाने का सामान डिस्चार्ज कर पाएंगे या आप फ्यूल का डिस्चार्ज कर पाएंगे रिवर में, या क्या डिस्चार्ज कर पाएंगे, क्या डिस्चार्ज नहीं कर पाएंगे, ताकि पोल्यूशन को बेसिकली मिनिमाइज किया जा सके, ये भी सेंटर डिसाइड करेगा। इसके अलावा जो एक मैं कहूंगा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो बिल है वो कहता है कि स्टेट गवर्नमेंट्स अलग-अलग स्कीम से कुछ-कुछ पैसा बचाकर एक फंड बेसिकली मैनेज करेंगी, और उस फंड का पर्पस होगा कि Inland Waterways और इनलैंड वेसल्स का जो सेक्टर है इसके डेवलपमेंट में उस पैसे को लगाया जा सके। लास्ट पार्ट कि क्या किस टाइप का पोटेंशियल है, हमने ये देख लिया कि ये एक इंपॉर्टेंट लॉजिस्टिकल मेथड हो सकता है, मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हो सकता है, चीप मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हो सकता है, environmentally friendly mode of transport हो सकता है। उसके अलावा अगर इसको बिगर पिक्चर में आप देखें तो जो हमारे ईस्टर्न और वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर्स बन रहे हैं उनके साथ इसको अगर हम कनेक्ट कर देंगे तो आप पहले ट्रेन से कार्गो ले जा सकते हैं, फिर जहां पे आपको शिपिंग या इनलैंड वाटरवे का कनेक्टिंग पॉइंट मिल गया वहां से आप Inland Waterways को यूज कर सकते हैं। तो जो ओवरऑल बेसिकली कॉस्टिंग होगी, लॉजिस्टिक्स होगी, वो काफी कन्वीनियंट पड़ेगी हमारे कंट्री को, हमारी इकोनॉमी को, हमारे इन्वेस्टर्स को, हमारे कॉर्पोरेट सेक्टर को। इसके साथ साथ जो इंडो बांग्लादेश, जिसको सोनामुरा डौकांडी या इंडो म्यांमार प्रोटोकॉल है, उनके साथ भी इन Inland Waterways को कनेक्ट किए जाने की बेसिकली पुरजोर कोशिश की जा रही है, ताकि Inland Waterways के थ्रू हम जो हमारा नॉर्थ ईस्ट पार्ट है उस तक हम अपनी इंडस्ट्रीज को, अपने मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को, हमारे ट्रांसपोर्टेशन को पहुंचा सकें दोस्तों। तो ये वीडियो रहा inland vessels act of 2021। हमने कोशिश की आपको बताने की कि क्यों ये लॉ लाया गया है, किस लॉ को ये रिप्लेस करता है, क्यों जरूरी है Inland Waterways को डेवलप करना, National Waterways बेसिकली कितने हैं, क्यों हैं, कब डिक्लेयर किए गए, किस एक्ट ने डिक्लेयर किए और क्या फायदे बेसिकली हो सकते हैं इस इनलैंड वेसल्स एक्ट ऑफ 2021 के। उम्मीद है दोस्तों आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। Stay tuned for our next set of videos. Until then, जय हिंद, जय भारत।